जब भी आप no cost emi पे कोई भी सामान खरीदते हैं तो यहाँ पे आपके ऊपर 3 Hidden Charges लगाए जाते हैं। आज की इस वीडियो में आपको मैं तीनों Hidden Charges को बताऊंगा। बताने के साथ ही आपको एक प्रोडक्ट के एग्जाम्पल को भी लेके दिखाऊंगा कि आखिर आप इस प्रोडक्ट को अगर no cost emi पे खरीदते हैं तो आपके ऊपर कितना अलग से एक्स्ट्रा चार्ज आपके ऊपर लग जाएगा। और साथ ही आपको इस वीडियो को स्किप करने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि इस चैनल पर कोई भी लाइक सब्सक्राइब का ड्रामा नहीं रहता है। आइए चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे आपको ऊपर ऊपर चार्जेस को बता देता हूँ, उसके बाद आपको एग्जाम्पल देके कैलकुलेट करूंगा, आप अच्छे से समझ जाएंगे। जो पहला हिडन चार्ज यहाँ पे लगता है, आपसे प्रोसेसिंग फी ली जाती है। अभी जो प्रोसेसिंग फ़ी है हर bank की अलग अलग होती है, जैसे स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की अलग होगी, Axis Bank की अलग होगी। और ये जो प्रोसेसिंग फ़ी लगती है 99 रुपये से लेके 399 रुपये के बीच में होती है, यानी कि आप मान लीजिए कि 100 रुपये से लेके आपके 400 रुपये तक के बीच में लगने वाले हैं। हर bank के जो चार्जेस हैं अलग अलग होते हैं, कभी कभी ये चार्ज आपको सामने से दिख जाते हैं और कभी कभी ये टर्म्स एंड कंडीशन में लिखे होते हैं। तो आपको प्रोडक्ट को बाई करने से पहले प्रोसेसिंग फ़ी को एक बार चेक कर लेना है। जो दूसरा हिडन चार्ज लगता है यहाँ पे प्रोसेसिंग फ़ी के ही ऊपर यहाँ पे 18% जीएसटी अप्लाई किया जाता है, जो कि प्रोसेसिंग फ़ी पे आपको वन टाइम यहाँ पे देना होता है। तीसरा जो हिडन चार्ज होता है, जो भी आपकी ईएमआई बनती है, जिसको no cost emi यहाँ पे कहा जाता है, उस ईएमआई का जो भी इंटरेस्ट वाला पोर्शन होता है उस इंटरेस्ट पे भी आपसे जीएसटी वसूला जाता है। हालांकि ये चीज़ आपको अभी समझ में नहीं आई होगी, आगे मैं आपको थोड़ा सा भी एक्सप्लेन करूंगा, आप अच्छे से समझ जाएंगे। तो ये तो हो गई ऊपर ऊपर की कहानी। आइए चलिए हम लोग एक प्रोडक्ट का एग्जाम्पल लेते हैं और इसी प्रोडक्ट पे हम लोग समझने वाले हैं कि अगर आप इसको no cost emi पे खरीदते हैं तो आपसे कितना अधिक पैसा यहाँ पे लिया जाएगा। तो आइए चलिए समझते हैं। तो फिलहाल हम लोग इसी प्रोडक्ट के चले आते हैं सीधे सीधे no cost emi वाले पेज पे। तो इस प्रोडक्ट की जो प्राइसिंग है 37,390 रुपये है। तो जो सबसे पहला हिडन चार्ज मैंने आपको बताया कि प्रोसेसिंग फ़ी ली जाती है, यहाँ पे आप चार्ट में देख लीजिए, हर bank की प्रोसेसिंग फ़ी अलग अलग है। तो हम लोग स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के ही credit card के ऊपर कैलकुलेट करेंगे। तो यहाँ पे आप देख लीजिए स्टेट बैंक के credit card पे यहाँ पे 199 रुपये bank की तरफ से प्रोसेसिंग फ़ी ली जा रही है। आइए चलिए अब हम लोग ईएमआई वगैरह पे चलते हैं। तो 199 रुपये की तो प्रोसेसिंग फ़ी हो गई और इसी पे लगेगा 18% जीएसटी, जो कि लगभग 36 रुपये के आसपास में यहाँ पे आएगा। तो 236 रुपये आपके अभी के अभी एक्स्ट्रा यहाँ पे हो गए। अब चलते हैं हम लोग तीसरे और सबसे मेन Hidden Charges के ऊपर, जिसको बहुत सारे लोग नहीं समझ पाते हैं। यहाँ पे आप देख लीजिए, मान लेते हैं कि हम लोग इस एसी को 6 महीने के लिए ईएमआई पे खरीद रहे हैं, यानी कि no cost emi पे खरीद रहे हैं, तो हमारे पॉकेट से कितना एक्स्ट्रा पैसा जाएगा। तो आप अगर इस प्रोडक्ट के ईएमआई वाले पेज पे देखेंगे तो 6,232 रुपये की आपकी ईएमआई बनेगी 6 महीनों के लिए, जिसका जो इंटरेस्ट आएगा 1,583 रुपये, यानी कि 1,583 रुपये इंटरेस्ट बनेगा। लेकिन आप अगले ही लाइन में देख रहे हैं कि आपका 1,583 रुपये डिस्काउंट हो जा रहा है और प्रोडक्ट की जो प्राइस है 37,390 रुपये हो जा रही है। तो आप सोचिए यहाँ पे कि कहाँ आपसे एक्स्ट्रा चार्ज लिया गया। तो यहीं पे एक कैच है, इसको बिल्कुल ध्यान से समझिएगा। यहाँ पे जो आपसे इंटरेस्ट लिया जा रहा है, जिसको आपको अगली लाइन में डिस्काउंट कर दिया जा रहा है, इसी इंटरेस्ट पे आपसे 18% का जो है जीएसटी यहाँ पे लिया जाएगा। अगर मैं आपको इसको कैलकुलेट करके बताऊं तो लगभग लगभग यहाँ पे 284 रुपये निकल करके आएगा। आइए अब हम लोग बिल्कुल फाइनल कैलकुलेशन करते हैं कि अगर आप इस एसी को, जिसकी प्राइसिंग है 37,390 रुपये, अगर आप इसको no cost emi पे खरीदते हैं तो आपके पॉकेट से कितना एक्स्ट्रा पैसा यहाँ पे लगने वाला है। तो आइए चलिए कैलकुलेट करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग बेसिक प्राइसिंग को लिख लेते हैं 37,390 रुपये।
प्लस यहाँ पे मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि हम लोग जो अपना कैलकुलेशन कर रहे हैं SBI के credit card के ऊपर कर रहे हैं, तो SBI के credit card पे 199 रुपये की जो प्रोसेसिंग फ़ी है वो आपको इसमें ऐड कर देना है। उसके बाद इसी प्रोसेसिंग फ़ी पे आप पे 18% GST लगेगी, जो कि 36 रुपये के आसपास निकल करके आएगी। तो 36 रुपये का भी आपको इसको यहाँ पे लिख देना है। इसके बाद आपको मैंने बताया था कि जो भी आपका इंटरेस्ट वाला अमाउंट है उस पर भी आपका GST लगेगा। अब GST में भी एक ट्रिक है, थोड़ा सा आगे भी आपको मैं बताता हूँ, पहले ऐड करके आपको दिखाता हूँ। तो ये जो GST वाला अमाउंट निकल करके आएगा 200 यहाँ पे 84 रुपये निकल करके आएगा। तो आपको यहाँ पे 284 रुपये को भी ऐड कर लेना है। ऐड करने के बाद अगर आप टोटल यहाँ पे करते हैं तो टोटल जो प्राइसिंग निकल करके आएगी 37,909 रुपये निकल करके आएगी। और 37,909 रुपये में अगर आप इसकी बेसिक प्राइसिंग को घटा देंगे तो लगभग 519 रुपये आपको अपने पॉकेट से एक्स्ट्रा देना पड़ेगा। अब यहाँ पे एक चीज़ को बिल्कुल ध्यान से समझ लीजिएगा कि कौन से चार्ज आपको GST वाले हैं या फिर प्रोसेसिंग फ़ी वाले हैं, कब कब हर महीने देना है या फिर एक बार देना है। तो ध्यान से समझिएगा, यहाँ पे जो आपका प्रोसेसिंग फ़ी है ये आपसे वन टाइम लिया जाएगा, यानी कि आपको इसको हर महीने देने की जरूरत नहीं है। आपकी EMI जितने भी महीने की होगी ये सिर्फ आपसे वन टाइम लिया जाएगा। जो भी प्रोसेसिंग फ़ी होगा और उसके ऊपर GST लगेगा, ये आपसे सिर्फ वन टाइम लिया जाएगा। लेकिन जो आपके इंटरेस्ट पे GST आया था, जिसको हम लोगों ने 284 रुपये कैलकुलेट किया था, आप जितने भी महीने की EMI बनाएंगे, जैसे हम लोगों ने 6 महीने की बनाई थी, तो 6 महीने पे जो 284 रुपये का अमाउंट आया है आपसे एक ही बार में नहीं ले लिया जाएगा। 284 रुपये को आप 6 से भाग कर दीजिएगा, तो जो भी आपका 6 से भाग करने पे अमाउंट आएगा, यहाँ पे मैं लिख दूंगा कैलकुलेट करके, अभी बात करते समय नहीं कैलकुलेट कर सकता, मैथ उतनी टाइट नहीं है। तो ये जो भी अमाउंट यहाँ पे निकल करके आएगा यही अमाउंट आपको 6 महीने तक देना है, जिसको आप टोटल ऐड करेंगे तो यहाँ पे 284 रुपये हो जाएगा। तो 284 रुपये आपके एक साथ नहीं लगेंगे, इसको आप जितने महीने की EMI बनाएंगे उसमें आपको डिवाइड कर देना है। तो यही था total scenario no cost EMI पे लगने वाले Hidden Charges के बारे में। वीडियो पसंद आ गई या फिर मन में कोई डाउट उठ के आ रहा होगा तो कमेंट करके पूछ लीजिएगा। लाइक करना मत भूलिएगा। मिलूंगा अगली वीडियो में। Good bye.